सब्सक्राइब कीजिए कुक विद लुबना को और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मटर पुलाव बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। विंटर्स में मटर पुलाव हर घर में बनाया जाता है और सभी को बहुत पसंद आता है। आज मैं इसको जिस तरीके से बनाऊँगी, ये बहुत ही टेस्टी बनेगा और बहुत ही आसानी से बनेगा। तो आइए हम देखते हैं हमको मटर पुलाव को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मटर पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 400 ग्राम बासमती लॉन्ग ग्रेन राइस लिए हैं और इनको मैंने 15 मिनट पहले भिगो कर रख लिया है। मटर पुलाव बनाने के लिए आप जितने अच्छे चावल इस्तेमाल करेंगे, उतना ही अच्छा पुलाव बनेगा। और यहाँ पर मैंने एक किलो मटर ली थी, जिसको छीलने के बाद ही 400 ग्राम के करीब बची है। इसका वेट भी चावलों के बराबर है। एक लार्ज साइज़ की मैंने प्याज ली है, इसको मैंने बारीक काट लिया है। एक टेबल स्पून मैंने लहसुन का पेस्ट लिया है और हाफ़ टेबल स्पून अदरक का पेस्ट लिया है। दो इंच की मैंने अदरक ली है, इसको मैंने जूलियन काट लिया है, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है पुलाव में। और ये मैंने दो मोटी वाली हरी मिर्चें ली हैं, इनमें बहुत अच्छा फ्लेवर होता है और ये कम तीखी होती हैं। आप सिर्फ़ पतली हरी मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। One and half tea spoon मैंने ज़ीरा लिया है, यहाँ पर मैंने सफ़ेद ज़ीरा लिया है। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लिया है और दो टीस्पून मैंने नमक लिया है। नमक की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं। गरम मसाले हैं, इसमें एक जावित्री का ब्लेड है, दो इंच की दालचीनी है, एक बड़ी इलायची है, चार छोटी इलायची है, दस बारह काली मिर्च हैं, चार पाँच लौंग हैं और दो तेज़ पत्ते लिए हैं। और इसको थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए मैंने दो पतली वाली हरी मिर्च ली हैं, दो से तीन। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इनकी क्वांटिटी रख सकते हैं। और 120 ट्वेंटी के करीब हम तेल का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम एक पैन गरम कर लेंगे और उसमें तेल ऐड कर देंगे। ये देखिए, तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे और ज़ीरे को कुछ सेकंड्स फ्राई करने के बाद हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और साथ में सभी साबुत गरम मसाले जो हमने लिए हैं वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसको इस तरह से चलाते हुए प्याज को लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। हमें प्याज को इस तरह से फ्राई कर लेना है कि वो उसकी एजेस लाइट गोल्डन कलर की हो जाएँ, ज़्यादा डार्क ना हो। ये देखिए, हमारी प्याज लाइट गोल्डन कलर की हो गई है। अब हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और साथ में थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे ताकि प्याज का कुकिंग प्रोसेस रुक जाए, ये और ज़्यादा डार्क ना हो। और मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसको दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। ये देखिए, अदरक और लहसुन को हमने दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया है।
अब हम इसमें मोटी वाली हरी मिर्च ऐड कर देंगे। साथ में ऐड कर देंगे जूलियन अदरक और पतली वाली हरी मिर्च। इसको थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ऐड करी है। और साथ में गरम मसाला पाउडर और नमक। और इन सभी को हम मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें मटर ऐड कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसको दो से तीन मिनट के लिए मटर के साथ इन सभी मसालों को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, मटर को हमने दो से तीन मिनट फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। और दो से तीन मिनट के लिए हम चावलों को भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, दो से तीन मिनट हमने चावलों को भी फ्राई कर लिया। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं चावल की क्वांटिटी का डेढ़ गुना ज़्यादा पानी लूँगी क्योंकि मेरे चावल भीगे हुए हैं। तो मैंने 400 ग्राम चावल में 600 ml पानी का इस्तेमाल किया है। और इसको हम अच्छे से एक मिक्स देंगे। और अब हम इसमें हाई फ्लेम पर एक बॉयल आने देंगे। ये देखिए, इसमें एक बॉयल आ गई है। अब हम इसको एक लिड से ढक देंगे और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए कुक करेंगे। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। ये देखिए, पाँच से छः मिनट हमने चावलों को कुक कर लिया है और हमारे चावल फिफ्टी परसेंट तक कुक हो चुके हैं। हम इसको एक बार ऊपर नीचे कर लेंगे और अब हम इसके नीचे एक हैवी बॉटम तवा या फिर चावलों को दम करने की जाली लगा देंगे। इसको एक साइड में रख दूँगी और यहाँ पर मैं अपने चावल को दम करने की जाली रख दूँगी। आप हैवी बॉटम तवा भी रख सकते हैं। और हम दो मिनट के लिए गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे ताकि हमारा तवा या फिर जाली गर्म हो जाए। फिर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसको 10 से 12 मिनट के लिए दम कर लेंगे। 10 से 12 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे। ये देखिए हमारे चावल बहुत अच्छे से दम हो गए हैं। अब हम इसको एक बार ऊपर नीचे फिर से कर लेंगे, जिससे कि चावल हमारे खिले खिले रहेंगे। चावल को एक बार ऊपर नीचे ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि चावलों के बीच की स्टीम निकल जाती है और वो काफ़ी खिले खिले रहते हैं। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। ये देखिए हमारा मटर पुलाव बनकर तैयार हो चुका है। तो आप भी ट्राई कीजिए मटर पुलाव की इस आसान, यमी और डिलीशियस रेसिपी को। और आप इसको सर्व कीजिए रायते के साथ या फिर हरी चटनी के साथ। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching my video.